दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बताऊंगी Designer Princess Cut Blouse कैसे बनाएं। तो डिजाइन डालने वाली हूँ, ये मैं फ्रंट साइड में डालने वाली हूँ और ये प्रिंसेस कट भी रहेगा, डिजाइनर भी रहेगा, ये लेस भी यूज़ करूँगी। ये बटन लिए है मैंने गोल्ड कलर के, ये भी यूज होंगे और ये मैंने है गोल्ड कलर ही लेकिन डार्क में इसका मैं पाइपिंग दूंगी। तो अभी आपको बताती हूँ कैसे बनाएं। तो सबसे पहले हम लाइनिंग पे ब्लाउज़ कट कर लेते हैं और उसके बाद हम ब्लाउज़ पे कट करेंगे। तो देखिए मैंने लाइनिंग धो लिया है और आयरन कर लिया है और अभी मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया है। और ये ब्लाउज जो है थर्टी फोर साइज़ का है, इसकी ओपनिंग बैक साइड में है। तो देखिए सबसे पहले हम लंबाई ले लेते हैं अपने ब्लाउज़ की। जैसे मेरे ब्लाउज़ की लंबाई चौदह इंच है, तो आप जब भी ब्लाउज़ कटिंग करें तो उससे दो इंच मार्जिन ले लें इसमें, प्रिंसेस कट जो ब्लाउज़ बनाते हैं। और शोल्डर ट्वेल्व इंच है, ये डीप नेक में आएगा। इसके बाद मुड्डे सिक्स इंच। अभी जैसे मैंने बताया थर्टी फोर, तो एट पॉइंट फाइव इंच आएगा तैयार में। और इसमें ये प्रिंसेस कट है इसीलिए हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। दो इंच तो नॉर्मल लेते ही हैं, इसमें एक इंच और लेना पड़ता है। मुड्डे की गुलाई डेढ़ इंच। प्रिंसेस कट का पॉइंट देते हैं तो देखिए शोल्डर से टेन पॉइंट फाइव इंच ले लें। और इसकी जो हम प्रिंसेस कट पॉइंट देंगे वो साढ़े तीन इंच देंगे सेंटर से। ये साढ़े तीन इंच ले लिया मैंने। और देखिए मुड्डे से आप जो हम छः इंच मुड्डे लिए सेम छः इंच से ही ले लें। और नीचे हम पाँच इंच लेंगे, इसमें हमारी दो इंच की प्लेट आ जाएगी। तो देखिए अभी तीनों पॉइंटों को हम इस तरह से ड्रॉ कर लेते हैं लाइन। तो देखिए ये हमारी दो इंच की प्लेट हो गई, ये हमारा सेंटर पॉइंट हो गया और यहाँ से हमारी कटिंग आएगी। तो हम क्या करेंगे, पहले शोल्डर से लेके मुड्डे से यहाँ तक कट कर लेते हैं। ये सेंटर वाला ड्राफ्ट कट नहीं करते हैं। और आप डीप अपने साइज़ के अनुसार रख सकते हैं। जैसे मैं इसको साढ़े छः इंच ले रही हूँ, तैयार में छः इंच रहेगा ये। इसमें आप कोई भी शेप दे सकते हैं, मैं इसमें राउंड दे रही हूँ, थोड़ा ब्रॉड में दूंगी। तो देखिए शोल्डर से तो सेम रहेगा लेकिन नीचे से हमारा थोड़ा सा ब्रॉड हो जाएगा। सेम ड्रॉ पर कट कर देंगे।
क्या करूँगी, ये सेंटर से मुझे यहाँ पर डिज़ाइन डालनी है तो ये सेंटर से कट करना है और उसके बाद जो हमने ये पॉइंट दिए हैं इसको कट कर लेते हैं प्लेट को। इस पॉइंट को कट करने से पहले हम हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन दे देते हैं जो कि यहाँ पे हम कट करेंगे। तो देखिए शोल्डर से तो ऐसे ही रहेगा जितना है, यहाँ से हम आधा इंच इस तरह से गुलाई करते हैं। इसी तरह हम स्लीव में भी गुलाई देते हैं। अभी देखिए जो पॉइंट है इसको भी कट कर देते हैं। अभी आपको सिलने का तरीका बताती हूँ। तो देखिए नीचे लाइनिंग रख लें, ऊपर ब्लाउज पीस रख लें और इसको चारों तरफ से पहले सिल लें। सिलने के बाद ये दोनों पीस हमारे तैयार हो जाएंगे और सेम इसी तरह से ये पीस लाइनिंग के साथ में आप सिल लें दोनों पीस, और फिर हम जब इसके साथ में यहाँ से यहाँ तक स्टिच करके इसको सेट कर देंगे। उसके बाद बात करते हैं हम यहाँ पर नेक की पाइपिंग की। तो जो मैंने कपड़ा लिया है अभी आपको बताती हूँ पाइपिंग कैसे कट करें। कि पाइपिंग के लिए क्या करना है, जो हमारा ये ड्राफ्ट है इसको हमने इस तरह से इसके ऊपर रख लिया है और सेम ड्राफ्ट पे हम इसको कट कर लेते हैं और जो चौड़ाई लेंगे जो कपड़े की वो डेढ़ इंच ले लेंगे। जिससे कि फिनिशिंग आ सके। यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा और ये इस तरह से चलेगा। देखिए जैसे मैंने बताया था वैसे मैंने स्टिच कर लिया लाइनिंग के साथ में दोनों पीस, और देखिए जो कैनवास और ये पट्टी भी तैयार कर ली है और अभी हम इसको तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हम ये प्रिंसेस कट को स्टिच कर देते हैं। तो देखिए जो सेंटर पार्ट है इसको नीचे रखेंगे और जो साइड का पार्ट है इसको ऊपर रखेंगे और ये मुड्ढे की तरफ से सिलाई शुरू करेंगे। तो देखिए मैंने ये सिल दिया है और अभी जो हमारा नेक का ड्राफ्ट है इसको हम रख लेते हैं और इस तरह से रख के इसको स्टिच।
देखिए मैंने पाइपिंग दे दी है और इसी तरह मैंने दूसरा पीस भी तैयार कर लिया। देखिए दोनों पीस तैयार हो चुके हैं। अभी देखिए ये हमारे पीस आगे पीछे जा रहे हैं, तो अभी हम क्या करेंगे, इन दोनों पीसों को इस तरह से रखेंगे और अभी इसके नीचे फिनिशिंग दे देंगे। देखिए तो ये हमने बराबर कर दिया है और सेम पाइपिंग हम इसमें नीचे भी लगा देंगे। तो देखिए मैंने नीचे भी पाइपिंग दे दी है और यहाँ पर तुरपाई कर देंगे दोनों पीसों में। अभी हम क्या करते हैं, हमने जो बॉर्डर लिया था ये कम चौड़ा था और मैंने इसको बीच में से जॉइंट कर लिया है, तो ये चौड़ा बॉर्डर हो गया। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से पहले एक साइड में स्टिच कर लेते हैं और यहाँ तक कट करेंगे। जो हमने ये कट दिया था सिर्फ यहीं तक बॉर्डर लगाएंगे, तो उसी हिसाब से आप इसकी लंबाई ले सकते हैं। यहाँ पे हम इसको इस तरह से अंदर फोल्ड कर देते हैं। तो देखिए ये यहाँ पे इस तरह जो कट है उतना ही बॉर्डर आएगा। तो देखिए मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक अटैच कर दिया है और देखिए यहाँ पे हमको इतना गैप देना है। जो ये गैप दिया है इसमें हम बटन लगाएंगे। तो सेम इसको भी इसी तरह से स्टिच कर देते हैं। तो देखिए नीचे भी हमने पाइपिंग लगा दी है और देखिए जो हमने सेंटर में लेस लगा दी है और उसके बाद ये मैंने बटन लगा दिए हैं, चार बटन लगा दिए हैं। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर लुक आ रहा है। तो आप इस आसान तरीके से सुंदर सी ब्लाउज की फ्रंट नेक डिजाइन बना सकते हैं।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल subscribe करें। Thank you.